नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आपके RRB NTPC group D 2019 के एग्जाम को देखते हुए लगातार आपको पिछले सालों के पेपर करा रहे हैं। आज आपको रेलवे RPF SI का 2019 का जीएस का पेपर कराने जा रहे हैं। ये जीएस का सेट नंबर हमारा सत्तासी हो गया, इसके पहले आपको छियासी पार्ट कराए जा चुके हैं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, ऊपर आई बटन मिल जाएगी। आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के वहां पर से आप लोग चेक कर लीजिएगा। ये हमारी पचास प्रश्नों की सीरीज है, आप लोग प्रयास कीजिए आप इन सभी प्रश्नों में से कितने पे सही कर पा रहे हैं। देखिए बहुत सीमित हमारे चैनल के माध्यम से नए आते जिन्हें वीडियो की इन्फॉर्मेशन और अपडेट नहीं मिल पाती, क्या कीजिए, यहाँ पर आपको लाल रंग का सब्सक्राइबर दिख रहा होगा, इसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा। बगल में लगी नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। चलिए आज के हम लोग पहले पेज की शुरुआत करते हैं। देखिए जैसे आपका RPF SI का पेपर था और आरपीएफ कांस्टेबल का पेपर था, ये आपका अलग ढंग से पेपर बनाया गया था। इस प्रकार से पेपर बना था और जैसे आपको पहला प्रश्न लिख दिया गया, उसका जो आंसर है उसको पूरा का पूरा रंग दिया गया था, तो आपके लिए करने योग्य इसमें कुछ बचा नहीं था, आप इसको देख करके सीधे तैयार कर सकते थे। चलिए इस पेपर को हम कुछ अलग ढंग से करेंगे और पहले प्रश्न को पहले आप लोग देख लीजिए। उद्योग आधार मेमोरेंडम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो यहाँ पर आपको ऑप्शन लगा हुआ दिख जाएगा, व्यवसाय करने में आसानी को बढ़ावा देना। तो मेमोरेंडम योजना का उद्देश्य क्या था? व्यवसाय करने में बढ़ावा देना, ये उसका लक्ष्य था। और देखिए दूसरे प्रकार के जो पेपर आपके बन रहे थे उसमें ये चारों ऑप्शनों को रंगता था, तो इसको छुपा करके हम आपको एक अवसर दे सकते थे कि आप लोग सोच सकते हैं इन चार ऑप्शनों में से क्या हो सकता है। अब देखिए जैसे हम नेक्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम आपको वन लाइनर के रूप में दिखाएंगे और चार ऑप्शन आपको बाद में दिखाने का प्रयास करेंगे। अब जैसे हमारा दूसरा क्वेश्चन इस प्रकार से स्टार्ट हो रहा है, trans Siberia railway Saint Petersburg को किससे जोड़ता है? ये चार ऑप्शन आपको नीचे दिखाए जाएंगे, लेकिन बाद में दिखाए जाएंगे क्योंकि उसमें जो ऑप्शन आपको पूरी तरह से रंग दिया गया, ठीक है। अभी आप लोग बताइए ट्रांस साइबेरियन रेलवे आपका जो मार्ग है, जो सबसे बड़ा रेलवे मार्ग आपका जाना जाता है, सेंट पीटर्सबर्ग को किससे किससे जोड़ता है? तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? व्लादिवोस्तोक से जोड़ता है। सेंट पीटर्सबर्ग को व्लादिवोस्तोक से जोड़ता है। इस ट्रांस साइबेरियन रेलवे मार्ग की आपकी लंबाई कितनी है? नौ हज़ार दो सौ नवासी किलोमीटर है। इसको यहाँ पर सेंट पीटर्स मार्ग की जगह पर आपको मास्को से लेकर के व्लादिवोस्तोक तक आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि रूस के मास्को और आपका जो मास्को राजधानी आपको मालूम है यूरोप के क्षेत्र में पड़ती है, तो वहीं पर आपका सेंट पीटर्सबर्ग है और यूरोप के पूर्वी सिरे तक आपका व्लादिवोस्तोक तक आपकी ट्रेन जाती है। अगर आप सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक तक जाते हैं तो आठ दिनों लंबी आपकी यात्रा होती है। तो ये सबसे बड़ा आपका रेलवे मार्ग आपका माना जाता है, याद रखिएगा ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा तीसरा नंबर प्रश्न है। वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। कुछ अलग प्रकार से हम करने का प्रयास कर रहे हैं, इससे आप ज़्यादा कुछ सीख पाएंगे। तीसरा प्रश्न यहाँ पर है, महमूद बेगदा किस क्षेत्रीय साम्राज्य के प्रसिद्ध सुल्तान थे? ये आपको मिलेंगे और ये जो आपकी सीरीज है वो सिर्फ हिंदी में दी गई है, इसलिए आप लोग हिंदी में समझने का प्रयास कीजिएगा। महमूद बेगदा भी कहता है और महमूद बेगड़ा भी कहता है, याद रखिएगा। महान प्रतापी राजा माने जाते हैं, कहाँ के माने जाते हैं? गुजरात के माने जाते हैं। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? तीसरा ऑप्शन होगा महमूद बेगड़ा या फिर महमूद महमूद बेगदा, ये दोनों आपके क्वेश्चन में मिल सकते हैं। तो गुजरात के प्रतापी राजा छठवें सुल्तान आपके माने जाते हैं गुजरात के, इन्होंने पूरा जूनागढ़ भी आपका जीत लिया था, तो इसका सही ऑप्शन गुजरात होगा। देखिए चौथा नंबर प्रश्न है, अब ये प्रश्न को हमको आपको दिखाना ही पड़ेगा। देखिए वस्तु एवं सेवा कर जो आपका जीएसटी है के संबंध में सही नहीं है, कौन सा आपका कथन जो सही नहीं है। देखिए आप लोग तैयार करने का प्रयास कीजिएगा, जरूरी नहीं कि आप ट्राई ही करना चाहें, आप इन सभी प्रश्नों को तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए पहले ऑप्शन में लिखा गया अंतर्राज्यीय वस्तु और सेवाओं के लेन देन पर एकीकृत जीएसटी लगाया जाएगा, जो कि बिल्कुल सही है आपका। तीसरा ऑप्शन आप देख रहे हैं राजस्व के नुकसान के लिए राज्यों को पांच साल तक आपका मुआवजा दिया जाएगा, ये जीएसटी के प्रावधानों में आपका शामिल है। इसके बाद जीएसटी वैट विधि द्वारा एकत्र किया जाएगा, वैल्यू एडेड टैक्स जो आपका होता है वैट द्वारा एकत्रित किया जाएगा, बिल्कुल सही है। तो तीन ऑप्शन सही है। और जो दूसरा ऑप्शन है विशेष महत्व के घोषित सामान की अवधारणा समाप्त कर दी गई है, ऐसी नहीं किया गया है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। बाकी तीनों ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग सोचने का प्रयास कीजिएगा। आज का देखिए हमारा पांचवा नंबर प्रश्न है, गतिज सान्यता की इकाई क्या, यूनिट आपसे पूछी जा रही सान्यता की इकाई, इंग्लिश में कहते हैं विस्कोसिटी कहते हैं। तो आप लोग बताइए, जैसे शहद आपकी होती है ना, उसमें गाढ़ापन होता है, तो वो क्या होती है, वो अधिक श्यानता वाली होती है। पानी क्या होता है, कम श्यानता वाला होता है, तो उसकी यूनिट आपसे इकाई पूछी जा रही है। इन चार ऑप्शन में सही ऑप्शन है, केंडला दिया गया था जो आपका गलत है, पॉइज सही है इसका, ठीक है, पॉइज सही है। तो अगर हम इसके देखिए एक पॉइज यूनिट यूनिट होती है इसकी, और एक आपकी कौन सी यूनिट होती है, पास्कल सेकंड यूनिट होती है, पास्कल सेकंड भी इसकी यूनिट होती है, और पॉइज भी आपके ऑप्शन में देगा, तो आप लोग पॉइज को सही कीजिएगा, ठीक है, गतिज श्यानता या फिर श्यानता। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए छठवां नंबर प्रश्न है, आप लोग नीचे प्रश्न को देखने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर लिखा गया निम्नलिखित महाद्वीपों में से कौन सा महाद्वीप है जो डार्क महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, ठीक है, डार्क महाद्वीप के नाम से हम किस द्वीप को जानते हैं, अंध महाद्वीप के नाम से। तो आपका सही ऑप्शन क्या होगा, अफ्रीका को हम लोग डार्क महाद्वीप या फिर अंध महाद्वीप के रूप में जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर आर्थिक रूप से काफी पिछड़ापन है आपका, तो इसलिए इसे अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। दूसरा ऑप्शन सही होगा। देखिए सातवां नंबर प्रश्न है, पहाड़ियों की निचली सतह और घाटियों की रेती में मिट्टी के रूप में जमा खनिज को क्या कहते हैं, बताइए। पहाड़ियों की निचली सतह में, घाटियों की रेती में मिट्टी के रूप में जाने जाने वाले खनिज, जाने जाने वाले आपके खनिज को क्या कहा जाता है, प्लेजर डिपॉजिट कहा जाता है। इसमें काफी नए क्वेश्चन आपको मिलेंगे, लगभग 30 प्रश्न आपको पुराने मिलेंगे तो 20 प्रश्न आपको नए भी मिल सकते हैं, इसलिए प्रश्न पत्र को आपको करा रहा हूं, तो याद रखिएगा आप लोग प्लेजर डिपॉजिट कहते हैं। आप लोग देख लीजिए किस प्रकार से दिखाई पड़ता है। देखिए इस प्रकार से संरचना होती है, ये जैसे आपका पानी हो गया, अंदर ये खनिज के रूप में जो आपका जमा हुआ है ना, तो इसी कहते हैं प्लेजर डिपॉजिट, ठीक है। ये पूरी संरचना बनकर ऐसे आपकी तैयार होती है, पानी के नीचे की सतह की आपसे बात की जा रही है, तो इस प्रकार से ये संरचना आपकी दिखाई पड़ती है।
आठवां नंबर प्रश्न है, ग्रीनलैंड निम्नलिखित में से किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है? चार ऑप्शन आपको नीचे मिलेंगे, जैसे आपका उत्तरी अमेरिका हो गया, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप, एशिया, इस प्रकार करके आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। आप लोग बताइए कि ग्रीनलैंड किस महाद्वीप का हिस्सा है। देखिए वन लाइनर में आपकी असली परीक्षा होती है, क्योंकि चार ऑप्शन देख करके तो कोई भी सही कर सकता है, लेकिन वन लाइनर को देख करके अगर आप सही आंसर बता ले रहे हैं, इसका मतलब आपने अच्छी तरह से तैयारी की है। इसका सही ऑप्शन होगा उत्तरी अमेरिका का हिस्सा है। देखिए भौगोलिक रूप से जो आपका ग्रीनलैंड है ना, वो उत्तरी अमेरिका का हिस्सा है, कनाडा के पास आपका पड़ता है ग्रीनलैंड। लेकिन अगर बात करेंगे आधिपत्य की बात में तो यूरोप का देश आपका जो डेनमार्क है उसके अंतर्गत हमारा जो आता है ग्रीनलैंड डेनमार्क डेनमार्क के कब्जे में है। और अगर भौगोलिक रूप की बात करेंगे तो आपका उत्तरी अमेरिका में आपका पड़ता है महाद्वीप, ठीक है, याद रखिएगा। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन पूछेगा। अगर बात करेंगे किसका वहां पर शासन है तो डेनमार्क का वहां पर शासन होगा। नौवां नंबर प्रश्न है, आधुनिक ओलंपिक खेल कितने दिनों के लिए आपके आयोजित किए जाते हैं? बताइए, आधुनिक ओलंपिक खेल जो आपके 2016 में संपन्न हुए ओलंपिक खेल कितने दिन आपके चले थे? तो सही ऑप्शन क्या होगा, 16 दिन आपके चले थे। आप अगर डेट को याद करेंगे तो 5 अगस्त आपका 5 अगस्त 2016 से लेकर के 21 अगस्त 2016 तक चले थे, तो 16 दिन आपके चलते हैं आधुनिक ओलंपिक खेल। नया प्रश्न है आप लोग के लिए, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए दसवां नंबर प्रश्न है, बीहड़ आमतौर पर भारत के किस नदी बेसिन पर पाए जाते हैं? ठीक है, बताइए बीहड़ कहां पर पाए जाते हैं? सिर्फ एक ही नदी आपकी फेमस है बीहड़ के लिए, वो कौन सी नदी आपकी? चंबल नदी है। चंबल नदी में इतनी अवनालिका हैं, इतने गड्ढे हैं कि पूरा जो इलाका है चंबल नदी घाटी का वो बहुत बीहड़ हो चुका है। बड़े बड़े गड्ढे यहाँ पर पाए जाते हैं, इसलिए आपने देखा होगा चंबल के डाकू ज़्यादा फेमस आपके हुए। क्यों हुए? क्योंकि छुपने के हेतु उनको आवश्यक स्थान बहुत ज़्यादा मिला। वहाँ पर अगर पुलिस भी कार्रवाई करने जाती थी तो उनको ढूंढ नहीं पाती थी और पुलिस के ऊपर हमले हो जाते थे, क्योंकि छुपने के जहाँ पर स्थान होंगे वहाँ पर आप नहीं पहुँच सकते हैं, तो वहीं पर आपके अक्सर डाकू रहा करते हैं। तो चंबल आपकी घाटी है जो कि बीहड़ इलाके के रूप में जानी जाती है, अवनालिका के रूप में जानी जाती है, गड्ढे के रूप में जानी जाती है। तो ये आपका बेसिन है आपका चंबल नदी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न है, दुनिया में सबसे ज्यादा वर्षा वाला स्थान इनमें से कौन सा है? चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे नीचे, ठीक है, तो उनमें आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले आप लोग बता दीजिए कि दुनिया में सबसे ज्यादा वर्षा वाला स्थान आपका कौन सा है। बहुत बार आप लोग पढ़ते हैं, तो कौन सा आपका मेघालय में पड़ता है, मासिन राम हम लोग कहते हैं, मासिन राम आपका है। पहले क्या था, पहला चेरापूंजी था, उसके बाद चेरापूंजी के अंदर भी देखा गया तो मासिन राम में सबसे सबसे ज़्यादा आपकी वर्षा होती है और मेघालय राज्य में पड़ता है। मासिन राम में होती है 1221 सेंटीमीटर आपकी वर्षा होती है और चेरापूंजी में जो आपकी वर्षा होती थी 1012 सेंटीमीटर की आपकी वर्षा होती थी। इसलिए जो आपका मासिन राम है वो सबसे ज़्यादा विश्व में वर्षा वर्षा वाला क्षेत्र है। यहाँ पर इतनी ज़्यादा वर्षा होती है, यहाँ पर खेती भी नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो सही ऑप्शन होगा मासिन राम।
देखिए बारह नंबर प्रश्न है, केंद्र और राज्य के संबंध, संबंधों के निर्धारण के लिए बनाए गए प्रथम तीन सदस्यीय आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, बताइए, केंद्र और राज्य का संबंध कौन सा आपका जो सदस्य का आयोग जो गठित की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है, आप लोग देख लीजिए, सरकारिया आयोग जो आपका था वो केंद्र और राज्य के बीच में संबंध को स्थापित करने के लिए बनाया गया था। तो सरकारिया आयोग आपके केंद्र और राज्य के संबंध के लिए, इस प्रकार से आप लोग याद कर सकते हैं। तेरह नंबर प्रश्न है, रिले शब्द किससे संबंधित है? चार ऑप्शन आपको मिलेंगे नीचे, ठीक है, पहले आप लोग बताइए रिले शब्द किससे संबंधित है, किस खेल से? तो इसका सही ऑप्शन होगा आपका रनिंग, मतलब कि दौड़ से आपका जो संबंधित है वो रिले शब्द आपका संबंधित होगा। चौदह नंबर प्रश्न है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी भाषाएँ आपकी स्वीकृत हैं? बताइए, भारतीय आपके संविधान में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ आपकी रखी गई है? ऑप्शन में आपको इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस ऑप्शन दिया जाएगा। तो सही ऑप्शन क्या होगा आपके हिसाब से? देख लीजिए आप लोग, बाईस, बाईस जो आपका होगा वो आपकी भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची पर बाईस भाषा रखी गई है। अगर मूल रूप से आप संविधान की बात करेगा, मूल संविधान में चौदह भाषाएँ थी, फिर उन्नीस सौ सड़सठ में आपकी सिंधी जोड़ी गई तो पंद्रह हो गई, और फिर आपकी उन्नीस सौ बानवे में तीन भाषाएँ और जोड़ी गई, फिर लास्ट में आपकी चार भाषाएँ और जोड़ी गई। तो इस प्रकार से टोटल जो हमारी भाषाएँ हो गई हैं इस समय आपकी बाईस, बाईस भाषाएँ आपकी रखी गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हर साल हार्नबिल त्योहार मनाता है? बताइए, हार्नबिल त्योहार किस राज्य का है? इसका सही ऑप्शन क्या होगा आपका? नागालैंड। नागालैंड में आपका हार्नबिल त्योहार मनाया जाता है, याद रख लीजिएगा। एक चिड़िया वहां पर होती है हार्नबिल, उसी के नाम पर यह त्योहार का नाम आपका पड़ा हुआ है। सोलह नंबर प्रश्न है, किस अनुच्छेद में वित्त आयोग को अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में स्थापित करने का प्रावधान है? बताइए, वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? बहुत बार आप लोग इसको हल करते हैं। तो वित्त आयोग जो हमारा है वो आर्टिकल 280 के अंतर्गत, 280 के अंतर्गत आपका वित्त आयोग का गठन किया गया है। आपका संविधान में 280 अनुच्छेद में वित्त आयोग की चर्चा की गई है। सत्रह नंबर प्रश्न है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है इस समय? बताइए। पहले आपका योजना आयोग इसका नाम था, अभी नीति आयोग नाम रख दिया गया है। आपको मालूम है योजना आयोग या फिर नीति आयोग ये सभी आपके गैर संवैधानिक निकाय हैं, इनकी कोई भी चर्चा आपके संविधान में नहीं की गई है। और इनके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं, जो उस समय प्रधानमंत्री हैं वही उस आपके नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, याद रखिएगा। तो अभी यहाँ पे कौन हो गए? मोदी जी हमारे नीति आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है। ये आपके एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अठारह नंबर प्रश्न है, प्रसिद्ध पुस्तक आपकी काम सूत्र थी, ये किसने लिखा? बताइए, काम सूत्र नामक पुस्तक को किसने लिखा थी?
बताने का प्रयास कीजिए। चलिए, सही ऑप्शन क्या होगा आपका? वात्स्यायन ने लिखी है कामसूत्र की पुस्तक जो आपकी है वो वात्स्यायन ने लिखी हुई है। उन्नीस नंबर प्रश्न है, एक्सरे की खोज किसने की थी? देखिए कुछ नाम होते हैं ना, इनको तो आपको याद ही करने पड़ेंगे, तो आप लोग इनको याद करने का प्रयास कीजिए। इसमें आपको ज़्यादा समझाने योग्य कुछ है ही नहीं। इसमें एक्सरे की खोज आपसे पूछा जाएगा तो क्या आप मारेंगे? रोंटजन मार दीजिएगा। देखिए कुछ इसमें जो आपकी हिंदी होती है ना रेलवे की, कुछ अलग प्रकार से लिखी जाती है, तो ये पूरा नाम देखिए आपके लिए लिख दिया गया है, तो इसको आप लोग रोंटजन के नाम से याद कर सकते हैं। एक्सरे की खोज किसने की थी? रोंटजन ने की थी, ये पूरा नाम यहाँ पर लिखा गया है। देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, एक बड़ी सजा को हल्की सजा में परिवर्तित करना कहलाता है। क्या कहलाता है? एक बड़ी सजा मान लीजिए दी गई है अदालत द्वारा, उसको हल्की सजा में परिवर्तित करना क्या कहलाता है? लघुकरण कहलाता है। ठीक है, हिंदी में ही दिया गया आपको, तो ये लघुकरण कहलाता है। मान लीजिए आपको 20 साल की सजा मिली है, लेकिन उसके अच्छे बिहेव को देखते हुए, अच्छे आपके आचरण को देखते हुए उसकी सजा थोड़ी कम कर दी जाती है, या फिर आपका केस जब बहुत लंबे देर तक चलता है तो वो आदमी क्या होता है, उस केस में इतना प्रताड़ित हो जाता है कि वही उसकी सजा के बराबर होती है, तो उसकी सजा और आपकी हल्की कर दी जाती है, या फिर राष्ट्रपति भी आपकी सजा को माफ कर सकता है या फिर कम करा सकता है। ठीक है, तो यही आपका होता है लघुकरण होता है आपका। इक्कीस नंबर प्रश्न है, कार्बन के द्वारा अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ सहसंयोजक बंधन बनाने की विशेषता क्या कहलाती है? बताइए। कार्बन अन्य परमाणुओं के साथ सहसंयोजक बॉन्ड ही बनाता है, तो इसकी विशेषता क्या कहलाती है? सही ऑप्शन क्या हो सकता है इसमें से? देखिए सही ऑप्शन होगा श्रृंखलन, सीरीज के रूप में आपका बनाता है कार्बन, जो आपका सहसंयोजक बॉन्ड है वो श्रृंखलन के रूप में बनाता है, बड़ी बड़ी चैन के रूप में बना लेता है ना कार्बन, तो वही ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, इसकी लैंग्वेज जो हिंदी की है वो थोड़ी टफ लिखी गई है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए 22 नंबर प्रश्न होगा, पहली अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कब हुआ था? अंतर्राज्यीय परिषद जो आपका होता है इंटर स्टेट काउंसिल इसको हम लोग कहते हैं। ये क्या होता है, जो आपके आपस के जो राज्यों के मतभेद होते हैं, वाद विवाद होते हैं, उनको खत्म करने का काम करता है। तो कब इसका गठन किया गया था? सही ऑप्शन होगा 1990 में पहली अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया गया था। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। इस समय मोदी जी आपके जो हैं अंतर्राज्यीय परिषद के आपके अध्यक्ष हैं। वही जो आपका इंटर, इंटर स्टेट में जो आपके राज्यों में वाद विवाद होगा उसको सुलझाने का प्रयास करेंगे। 1990 में इसका गठन किया गया था। जो नए प्रश्न हो उनको आप लोग तैयार कीजिएगा कि इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रश्न आपको नए मिलेंगे। तेईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में लेपाक्षी मंदिर है? बताइए, लेपाक्षी मंदिर आपका किस राज्य में पड़ता है? बताने का प्रयास कीजिए, आप लोग सोच सकते हैं। नीचे से आपको चार ऑप्शन तो मिलेंगे ही मिलेगा आपको, आपको।
अगर आपको याद होंगे तो वहां पर आपको चार ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट वहां पर पहला ऑप्शन दिख जाएगा। तो लेपाक्षी मंदिर आपका आंध्र प्रदेश में, आपके आंध्र प्रदेश में अनंतपुर में पड़ता है। अनंतपुर किसके लिए फेमस है? अनंतपुर के रामगिरी में हमने आपको बताया था क्या मिलता है, सोना मिलता है। तो वही आपका आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में लेपाक्षी मंदिर है। इसमें कौन कौन से भगवान की पूजा होती है? भगवान शिव की पूजा होती है, भगवान विष्णु की और वीरभद्र। वीरभद्र का आपने नाम सुना होगा, जो शिव जी ने उसको प्रकट किया था जब आपको किसको मारना था, दक्ष को मारने के लिए आपको वीरभद्र को भेजा था। तो यहाँ पर तीन लोगों की पूजा आपकी होती है, शिव जी की, विष्णु जी की और वीरभद्र जो आपका शिव जी का रूप है। लेपाक्षी मंदिर आंध्र प्रदेश अनंतपुर में, याद कर लीजिएगा। देखिए 24 नंबर प्रश्न है, कौन सा आपका व्यक्तिगत खेल नहीं है? तो इसमें व्यक्तिगत खेल कौन सा नहीं है आपका? खो खो जो आपका है ना, वो व्यक्तिगत खेल नहीं है, केवल एक आदमी खो खो को नहीं खेल सकता है। नौ नौ की टीमें आपकी होती हैं, नौ इस पक्ष में होते हैं, नौ उस पक्ष में होते हैं, तभी ये जगह खेल आपका होता है। जबकि लंबी कूद आप अकेले भी कर सकते हैं, स्प्रिंग आप अकेले भी कर सकते हैं, मैराथन आप अकेले भी दौड़ सकते हैं। तो सिर्फ खो खो जो आपका है वो व्यक्तिगत खेल नहीं है, टीम का एक खेल है आपका। 25 नंबर क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? बताने का प्रयास कीजिए, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? आपसे अलग अलग प्रकार से अब क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जय जवान जय किसान जय विज्ञान भी आपसे पूछा जाएगा, तो सब चीज़ें आप लोग याद करने का प्रयास कीजिएगा। तो इसका सही ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री जी ने जो आपका नारा दिया था वो जय जवान जय किसान का नारा दिया था। जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया था बताइए आप लोग। जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा अटल बिहारी वाजपेयी जी ने दिया था। अभी मोदी जी ने आपका एक नारा दिया है, उसको भी याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में आएगा और आ भी सकता है, क्योंकि अभी आपकी मोदी जी की सरकार है। जो सरकार जिस समय होती है ना, तो उस समय सरकार के द्वारा किए गए वचन जो आपके होते हैं, वादे, जो योजनाएं, ये सभी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो जय जवान जय किसान जय विज्ञान, और मोदी जी ने उसके आगे जय अनुसंधान जोड़ दिया है। तो क्या होगा मोदी जी की, क्या होगा? जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान। तो ये है आपके लिए, ठीक है, सब कुछ याद कर लीजिएगा आप लोग। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए क्वेश्चन को। भारत में, भारत ने किस वित्तीय वर्ष में आईएमएफ के साथ विस्तारित निधि सुविधा समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? बताइए किस आपका जो वित्तीय वर्ष था वो आईएमएफ के साथ जो है सुविधा समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? सही ऑप्शन होगा 1981 और 82 के अंतर्गत आपके हस्ताक्षर हुए थे आईएमएफ के साथ में भारत के, ठीक है, विस्तारित निधि सुविधा समझौते के ऊपर। 27 नंबर प्रश्न है, एक घटना कौन सी है जो पेरुवियन, जो पेरू देश है ना, जो आपका दक्षिण अमेरिका में पड़ता है, पेरुवियन तटीय तटीय प्रदेश में गर्म समुद्री लहरें बहती हैं, उसे क्या कहते हैं? पेरू या फिर दक्षिण अमेरिका में जो आपकी गर्म लहरें, समुद्री लहरें बढ़ती हैं, उसको हम लोग कहते हैं एल नीनो कहते हैं। एल नीनो क्या है आपका? ये एक प्रकार का चक्रवात है जो काफ़ी तेजी से आता है और गर्म समुद्री लहरों के रूप में पेरुवियन या फिर पूरा का पूरा जो आपका दक्षिण अमेरिका का जो पार्ट है, पश्चिमी भाग है, उस क्षेत्र में आपका ये आता है एल नीनो, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, प्रसिद्ध खिलाड़ी आपके खाशाबा जाधव किस खेल से आपके संबंधित है? देखिए रेलवे खिलाड़ियां काफ़ी नए नए पूछता है, तो जो चर्चित खिलाड़ी होता है ना उस समय का वही आपसे पूछ लेता है। पुराने ऐसे बहुत से खिलाड़ी कुश्ती के हैं वो आपसे नहीं पूछता है, लेकिन जो आपका खाशाबा जाधव कुश्ती खिलाड़ी हैं उस समय अगर आप अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं तब आपका नाम तो अवश्य आ जाएगा। तो अभी आप लोग देख लीजिए जो आपके खेल होने वाले हैं उनमें आप लोग ज़्यादा फोकस की करिए, पेपर रोज पढ़ा करिए, यही इससे यही आपको फायदा होता है कि आप और लोगों से एक दो क्वेश्चन सही करके आ सकते हैं। कुश्ती सही, इसका सही ऑप्शन। उनतीस नंबर प्रश्न है, पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को क्या कहा जाता है? ठीक है, पृथ्वी अगर घूर्णन कर रही है तो उत्पन्न आभासी बल आपका कौन सा लगेगा? ये आपका कैरोलिनियस आपका जो इफेक्ट होता है, बल होता है, वो यहाँ पर कार्य करता है। अब ये कैरोलियस जो आपके थे एक वैज्ञानिक थे, उन्हीं के नाम पर इस बल का नाम दिया गया है। उन्होंने 1835 में फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे, उन्होंने बताया कि पृथ्वी के घूर्णन के कारण पवनें जो होती हैं, मतलब कि हवा जो होती है, अपनी मूल दिशा से विक्षेपित हो जाती है। इसी को हम लोग कैरोलियस इफेक्ट करते हैं। आगे जाकर फेरल का नियम आपका बना। फेरल ने क्या बताया कि यह जो आपका बल है वो उत्तरी गोलार्ध, इसी बल के कारण उत्तरी गोलार्ध में पवनें अपने दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में पवनें अपने बाईं ओर मुड़ जाती हैं। तो यहाँ पर कैरोलियस और फेरल का नियम ही आपका यहाँ पर डिपेंड करता है। तो इसी आपका है पृथ्वी के घूर्णन के कारण आपके ये सभी बल आपके लगते हैं। आज का देखिए हमारा तीस नंबर क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक युक्त क्लोरीन जो सूक्ष्म जीवों युक्त मिट्टी द्वारा उत्पादित होता है और जो टाइफाइड टाइफाइड बुखार के इलाज के लिए प्रभावी है, उसका नाम आपसे पूछा जा रहा है। टाइफाइड के इलाज में किस एंटीबायोटिक का प्रयोग करते हैं? क्लोरीन से बनी होती है आपको, ठीक है। तो ये दवाई का नाम आपसे पूछ लिया जाता है एग्जाम में, तो सही ऑप्शन क्या होगा? क्लोरामेम्फिनोल इसका हम लोग यूज करते हैं। अगर आप टाइफाइड का बीमारी आपसे ग्रस्त हैं या फिर मियादी बुखार आपको हो गया है तो इस टेबलेट आपको दी जाती है, दवाई आपके एंटीबायोटिक के रूप में कार्य करती है, जो कि क्लोरीन जो सूक्ष्म जीवों युक्त मिट्टी द्वारा आपको उत्पादित होती है। तो क्या नाम है आपका दवाई का? क्लोरामेम्फिनोल, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इकतीस नंबर प्रश्न है, टेबल टेनिस से जुड़ा अंतर्राष्ट्रीय शासकीय निकाय कौन सा है? बताइए, अंतर्राष्ट्रीय पूछा जा रहा है, जैसे आपका आईसीसी हो गया ना, वो क्रिकेट से संबंधित है, तो टेबल टेनिस संबंधित निकाय का नाम आपको बताना है। तो इसका सही ऑप्शन होगा आईटीटीएफ। अब आईटीटीएफ का फुल फॉर्म क्या होगा? इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन इसका फुल फॉर्म होगा। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय आपका बनाया गया है। आपने ये गौर नहीं किया कि स्विट्जरलैंड में काफ़ी ढेर सारे मुख्यालय आपके बनाए गए हैं। इसका कारण वही है कि आपकी बुनियादी सुविधाएं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हैं और आपका तो काफ़ी अच्छी जगह है स्विट्जरलैंड, इसलिए बेहतर जो आपके मुख्यालय हैं सभी जगह के वो आपके स्विट्जरलैंड, जिनेवा इसी के आसपास आपके बनाए जाते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ हम किसे कहते हैं? ठीक है, भूमध्य सागर का आपका प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं? तो सही ऑप्शन क्या होगा आपका? स्ट्रॉम्बोली। सिसिली का स्ट्रॉम्बोली जो आपका है, इटली का एटना हो गया, ये सभी आपके क्या हैं? आपके सक्रिय ज्वालामुखी के रूप में कार्य करते हैं। अब भूमध्य सागर में जो आपका स्ट्रॉम्बोली स्ट्रॉम्बोली आपका जो ज्वालामुखी है, इसमें लगातार उद्गार होता ही रहता है, तो ये इसमें चमक एक अलग तरह की रहती है, जलता रहता है, इसलिए भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है। ये आपके लिपारी द्वीप में पड़ता है। आपसे आपके एग्जाम में पूछा गया था कि भूमध्य सागर का जो स्ट्रॉम्बोली है वो किस द्वीप पर है, तो लिपारी द्वीप पर है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कौन सा ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी आपका ये? तैंतीस नंबर प्रश्न है, अधिग्रहण अधिग्रहण और नागरिकता को समाप्त करने के संबंध में कोई भी प्रावधान बनाने की शक्ति किसके पास में है? बताइए आप लोग। अधिग्रहण और नागरिकता को समाप्त करने या फिर बनाने के लिए कौन सा आपका निकाय कार्य करता है? तो यहाँ पर संसद का योगदान आपका होता है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल में से संसद सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि संसद में सभी के प्रतिनिधित्व बैठते हैं। राज्यसभा हो गया, लोकसभा हो गया, राष्ट्रपति, इन तीनों से मिलकर आपकी संसद बनती है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौंतीस नंबर प्रश्न है, प्रशासनिक सुधार आयोग की प्रारंभ में अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? बताइए, प्रशासनिक सुधार आयोग आपका कब बनाया गया था? पाँच जनवरी उन्नीस को आपको प्रशासनिक सुधार आयोग बनाया गया था। और कौन से उसके समय के अध्यक्ष कौन से थे? मोरारजी देसाई दी हमारे उसके समय अध्यक्षता की थी प्रशासनिक सुधार आयोग की। जो प्रशासन आपका चलाते हैं ना, उसमें सुधार करने के लिए आपका आयोग बनाया गया था। देखिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जीवों की वह घटना क्या है जिसमें मादा जनन कोश गर्भाशय के बिना नए जीव बनाने के लिए विकसित होता है? बताइए। जीवों में घटना भी होती है और पौधों में भी यह घटना होती है जो मादा जनन कोश गर्भाशय के गर्भ गर्भाधान के बिना ही आपके नए जीव विकास कर जाते हैं, वह आपका क्या कहलाता है? पार्थेनोजेनेसिस कहते हैं, जिसे हम कहते हैं अनिषेचन भी कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं पार्थेनोजेनेसिस। इसमें क्या होता है, मादा जनन कोश में गर्भाधान किए बिना ही आपका नया जीव हमारा उत्पन्न हो जाता है। ये जीवों में भी घटना होती है और आपके पौधों में भी यह घटना होती है। छत्तीस नंबर प्रश्न है, सीधी रेखा के सापेक्ष वस्तुओं की गति को क्या कहा जाता है? सीधी रेखा के सापेक्ष वस्तु गति को क्या कहा जाता है? सीधी रेखी गति ही कहा जाएगा। तो सीधी रेखा के सापेक्ष होगा तो सीधी रेखा की गति कहा जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? बताइए। राष्ट्रीय विकास परिषद जो आपका अब जो है नीति आयोग के अंतर्गत ही कार्य करता है, उसके अध्यक्ष कौन है इस समय बता सकते हैं आप लोग? ये भी आपका क्या है, गैर संवैधानिक निकाय है राष्ट्रीय विकास परिषद, और प्रधानमंत्री इसका अध्यक्ष होता है। नीति आयोग का, राष्ट्रीय विकास परिषद का, इंटर स्टेट काउंसिल का, ये सभी के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री जी होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अड़तीस नंबर प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के कस्बों को किस पैटर्न में रखा गया था? मतलब जो आपका हड़प्पा नगर बनाया गया था वो किस प्रणाली पर बनाया गया था, बताइए। उसके जो घर थे वो कैसे बने हुए थे? सही ऑप्शन होगा रेक्टेंगुलर ग्रिड के रूप में आपके बने हुए थे। रेक्टेंगुलर मतलब आयत के प्रकार के थे और ग्रिड के रूप में इस प्रकार से आपके बने हुए थे घर, याद रखिएगा ग्रिड रेक्टेंगुलर के रूप में बने हुए थे। सही ऑप्शन दूसरा ऑप्शन होगा। देखिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, नीति आयोग के अनुसार भारत सरकार ने कब तक आपके किसानों को आय को दुगना करने की योजना बनाई है? बताइए। बार बार आपके मोदी जी कहते हैं ना हमें किसानों की आय को दुगना करना है, तो कब तक की योजना है आपकी? अभी 2019 चल रहा है, तो कब तक योजना बनाई गई है? और रेक्टेंगुलर जो आपका ग्रिड होता है ना, उसकी संरचना इस प्रकार रेक्टेंगुलर मतलब आयत के प्रकार की होती है और ग्रिड इसके बगल बगल में इस प्रकार से घर बने होते हैं, फिर नीचे भी होते हैं आपके। तो इनके जो गेट थे ना वो पीछे की ओर खुलते थे, आगे की ओर नहीं खुलते थे, पीछे की ओर खुलते थे गेट। यार आपकी हड़प्पा सब, हड़प्पा जो सभ्यता है इसके बारे में आप पढ़ेंगे तो काफ़ी कुछ आपको मालूम चलेगा। तो नीति आयोग के अनुसार किसानों की आय आपको 2022 तक दुगना करने का लक्ष्य रखा गया है। अभी तो अर्थव्यवस्था थोड़ी डाउन चल रही है, इसी प्रकार की रही तो आपकी 2022 में दुगनी नहीं होगी और कम भी हो सकती है, लेकिन धीरे धीरे अभी आपकी पकड़ मजबूत होगी। अभी ट्रेड वार चल रहा है अमेरिका और चीन के बीच में, तो अभी थोड़ी समस्याएं हो गई हैं, धीरे धीरे आपकी समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो 2022 तक उम्मीद करते हैं किसानों की आयु आपकी दुगनी हो जाए, क्योंकि यही आपका अन्नदाता है, इसके बिना हमारा देश नहीं चल सकता है। 40 नंबर प्रश्न है, ताप के स्थानांतरण को किस उपकरण से नापा जाता है? बताइए। ताप जो आपका स्थानांतरण होता है कम से ज़्यादा, ज़्यादा से कम, इसको हम किस उपकरण से नापते हैं? तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? कैलोरीमीटर से हम लोग ताप का स्थानांतरण या फिर ताप को मापते हैं। तो सही ऑप्शन होगा सी ऑप्शन आपका। इकतालीस नंबर प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत संसद राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के भीतर आवास को रोजगार के लिए एक सशर्त निर्धारित कर सकती है? बताइए। आवास को रोजगार, जिसके पास आवास है उसको रोजगार मिलना चाहिए, किस आर्टिकल के तहत आपका कहा गया है आपका? तो सही ऑप्शन क्या होगा? आर्टिकल 16 के अंतर्गत ये आपका कहा गया है। तो आर्टिकल 16 में क्या कहा गया आप ढंग से उसको देखेंगे तो वहां पर आपको मालूम चलेगा। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, अगर कोई भी रोजगार निकला है तो सबके लिए समान अवसर मिलेंगे, लेकिन अपवाद के रूप में जो आपके एस टी, एस सी और जो आपके ओ बी सी हो गए उनको प्राथमिकता दी जाएगी। तो समानता कहाँ पर रह गई, लेकिन उसको तो अपवाद में जोड़ दिया गया है आपका। तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि आपका राज्य के अधीन किसी भी पद पर लोक नियोजन या फिर आपका रोजगार या फिर नियुक्ति से संबंधित विषयों पर सभी नागरिकों का एक समान अवसर की समानता होगी। एक समान अवसर की समाप्ता के समानता के बाद में नीचे अपवाद के रूप में एस टी, एस सी और ओ बी सी को जो आरक्षण प्राप्त है उसकी भी चर्चा की गई है आर्टिकल 16 में।
बयालीस नंबर प्रश्न है, महायान शब्द किस धर्म से आपका संबंधित है? ठीक है, महायान, हीनयान, महायान किस धर्म से संबंधित है? सही ऑप्शन है बौद्ध धर्म से आपका संबंधित है महायान। अगर बात करेंगे श्वेतांबर और दिगंबर की तो जैन धर्म से संबंधित हैं और हीनयान, महायान बौद्ध धर्म से आपके संबंधित होंगे। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, मधुमक्खी के छत्ते के रख रखाव को किस नाम से जाना जाता है? बताइए, मधुमक्खी के छत्ते के रख रखाव। अब मधुमक्खी के छत्ता का रख रखाव मतलब हो गया कि मधुमक्खी पालन के को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो हम लोग एपीकल्चर कहते हैं। एपीकल्चर जो होता है मधुमक्खी पालन होता है। एवीकल्चर जो होता है वो पक्षी पालन होता है। और हॉर्टिकल्चर तो आपको जानते हैं बागवान, बागवानी होता है। एग्रीकल्चर हमारा कृषि से संबंधित होता है, तो कृषि से संबंधित हमारा एग्रीकल्चर होता है, हॉर्टिकल्चर बागवानी, एवीकल्चर आपका पक्षियों का, और एपीकल्चर हमारा मधुमक्खी पालन आपका होता है। मधुमक्खी पालन में काफ़ी ज़्यादा फायदा है। देखिए, पहले तो आपको शहद प्राप्त हो जाएगी, दूसरे बात जो छत्ता है उससे मोम भी बनाई जाती है आपकी, तो ये आपकी काफ़ी इसमें से अच्छा आपका पालन हो सकता है आपके लिए। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, लोथल का प्राचीन हड़प्पा शहर किस राज्य में आपका स्थित है? बताइए, लोथल किस राज्य में आपका पड़ता है? देखिए, आप इसको अगर नहीं लगा पा रहे हैं तो आप लोग तैयार करने का प्रयास कीजिएगा। आपको ये नहीं लगना चाहिए कि आप इसमें नहीं लगा पा रहे हैं, आपको प्रश्नों को तैयार करना है। आपके एग्जाम में वहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिखेंगे और वहाँ पर आप लोग सही करके आइएगा। मेरा लक्ष्य आपके लिए बस यही है। तो सही ऑप्शन क्या है? गुजरात में आपका लोथल पड़ता है। हड़प्पा जो आपकी संस्कृति थी उसका एक बंदरगाह के रूप में गुजरात में लोथल शहर आपका प्रचलित है। और उसका किस नदी किनारे, ये आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है और मैं आपको हर बार बताता हूँ कि लोथल किस नदी किनारे आपका पड़ता था। भोगवा नदी जो आपके किनारे पड़ता था लोथल आपका, ठीक है। इसकी खोज किस आपके उत्खननकर्ता ने की थी, इसको याद कर लीजिएगा। रंगनाथ राव ने हड़प्पा प्राचीन जो आपका शहर था उसकी जो है उत्खनन करता थे। जैसे आपका हड़प्पा जो आपकी रावी नदी किनारे है ना, उसको दयाराम साहनी ने 1921 में खोज की थी और माधव स्वरूप वत्स ने की थी। मोहनजोदड़ो किसने की थी? सिंधु नदी किनारे जो आपका मोहनजोदड़ो है उसको राखल दास बनर्जी ने की थी। तो अलग आपके अलग अलग जो आपके उत्खननविद थे उन्होंने इसकी खोज की, आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो लोथल किसने की है? रंगनाथ राव ने। भोगवा नदी किनारे एक बंदरगाह के रूप में आपका जाना जाता है। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, हिंडोला महल और जहाज महल किस क्षेत्रीय वास्तुकला से संबंधित है? बताइए, हिंडोला महल और आपका जहाज महल, पहले बात तो बताइए पड़ता कहाँ है आपका ये? ये आपका एमपी में पड़ता है और एमपी के मांडू जिले में ही पड़ता है। तो मांडू जिले क्षेत्र में आपकी ये उसी कला के नाम से उस राज्य का, उसके जिले का नाम मांडू पड़ा हुआ है। तो हिंडोला महल और जहाज महल जो हमारे हैं वो मांडू जिले में भी आपके पड़ते हैं और मांडू क्षेत्र की वास्तु वास्तु शैली के रूप में आपका निर्मित भी किए गए हैं आपके ये।
छियालीस नंबर क्वेश्चन है, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना का साधारण नाम क्या है? बताइए। ये वैज्ञानिक नाम लिखा गया किसी जीव का, आपको साधारण नाम बताना है कि इसका साधारण नाम क्या होगा। जैसे मनुष्य का नाम क्या है, होमोसेपियंस है ना, उसी प्रकार से ही आपका पेरीप्लेटना अमेरिकाना लिखा गया है। इसको हम लोग कहते हैं अमेरिकन कॉकरोच कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर आपका दिमाग खुल रहा है ना तो फिर आप समझिए कि आप बहुत तेज हैं। अगर आप इसको भी नहीं सोच पा रहे हैं, इसका मतलब ये आपने पढ़ा हुआ है, लेकिन वो आपका प्रस्तुत अवस्था में चला गया, वो चार ऑप्शन देखने पर ही आपको याद आएगा। तो कोई बात नहीं, एग्जाम हॉल पे आपको याद आ जाएगा। अभी आप लोग इसको रिविजन कर लीजिए। अमेरिकन कॉकरोच का जो आपका नाम है ना, वो पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना नाम है आपका। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का अध्यादेश किस लिए जारी किया जाता है? तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, कोई चार ऑप्शन आप देखने पर ही समझ पाएंगे। सामान्य सीमाओं वाले प्रावधानों पर संसदीय अधिनियम के रूप में राष्ट्रपति जो अपना है अध्यादेश जारी कर सकता है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में चिश्ती संप्रदाय किससे किसने स्थापित किया था? बताइए, चिश्ती संप्रदाय किसने स्थापित किया था भारत में? सही ऑप्शन होगा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया था आपका, ठीक है, मोइनुद्दीन चिश्ती। और ये जो आपका चिश्ती संप्रदाय था ये ज़्यादातर आपका अजमेर क्षेत्र में आपका प्रचलित था, वहीं से इसकी स्थापना हुई थी। तो मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह भी आपकी वहीं पर बनी हुई है अजमेर में। तो सही ऑप्शन पहला ऑप्शन होगा आपका। उनचास नंबर प्रश्न है, इसको आपको दिखाना पड़ेगा पूरा प्रश्न को। निम्न में से कौन सा आपका प्रमुख चाय उत्पादक क्षेत्र नहीं है? आप चार ऑप्शन आप देखेंगे तभी तो आप पहचानेंगे कौन सा नहीं है। असम में आपको मालूम है असम चाय काली चाय के लिए फेमस है, दार्जिलिंग चाय आपकी फेमस है पश्चिम बंगाल में, और नीलगिरी जो आपकी पहाड़ियाँ दक्षिण में है वहाँ पर भी आपके चाय की खेती होती है। लेकिन कश्मीर वैली में चाय की खेती नहीं होती क्योंकि वो आपका ठंडा इलाका है, तो वहाँ चाय कैसी हो जाएगी? तो सही ऑप्शन क्या आपका कश्मीर वैली में चाय का क्षेत्र आपका नहीं है। बाकी ये आपका असम की जो चाय है और दार्जिलिंग चाय तो आप अच्छी तरह जानते होंगे, नीलगिरी की जो चाय है वो आपकी काफ़ी फेमस जानी जाती है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। आज का देखिए हमारा पचास नंबर क्वेश्चन होगा, आज का लास्ट क्वेश्चन हो सकता है। यहाँ पर ऐसे पूछा गया खेलों में डेकाथेलॉन में कितनी प्रतिस्पर्धाएं होती हैं? चार ऑप्शन मिलेंगे। देखिए एथलेटिक्स में तीन चार प्रकार की और प्रतियोगिताएं होती है, जैसे आपका डेकाथलॉन हो गया, हेप्टाथलॉन हो गया, पेंटाथलॉन हो गया, इस प्रकार से आपकी प्रतियोगिताएं होती हैं। तो डेका देख के आपको क्या याद आ रहा है? डेका मतलब होता है दस, तो डेका डेका आपका दस होता है। अगर बात करेंगे अब इसमें दस प्रतियोगिताएं आपकी होती हैं, जैसे आपका सौ मीटर की दौड़ हो गई, आपका चार सौ मीटर की दौड़ हो गई, पंद्रह सौ मीटर की दौड़ हो गई, ऊंची कूद, लंबी कूद, शॉर्ट पुट, आपके इस प्रकार से दस प्रतियोगिताएं आपकी होती हैं। आप आपका एक आपका हेप्टाथलॉन होता है, हेप्टा मतलब होता है सात, तो सात खेल आपके वहाँ पर होते हैं। और पेंटाथलॉन में पांच खेल होते हैं, और डेकाथलॉन में डेका दस है, किलो हजार हेक्टो से समझो सौ बार हम लोग पढ़ते थे ना, तो डेका मतलब आपका दस होता है, ठीक है, याद रखिएगा, ये नाम से ही पता चल जाता है। ये टोटल हमने आपको 50 क्वेश्चन कराए हैं और हमने आप, आपको RPF SI का पेपर कराया, ग्रेजुएशन लेवल का आपका पेपर होता है। हमने आपको कांस्टेबल का एक पेपर कराया था, लेकिन इसी प्रकार ऑप्शन दिखने के कारण आपको पेपर अभी तक नहीं करा रहे थे, क्योंकि आप लोग एक बार प्रयास करना चाहते हैं तो हमने आज आपको थोड़ा से अलग प्रकार से पेपर कराया है। जरूरी नहीं है कि आप सभी प्रश्नों को हल कर पाए हो, लेकिन आप सभी प्रश्नों को तैयार करने का प्रयास कर सकते हैं, ये आपका प्रयास होना चाहिए। हमारा प्रयास है कि आपको अलग अलग तरह से पेपर दिखाए जाएं, आप जितने ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं वो आप तैयार करने का प्रयास करें। आपको वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप लोग ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोग चाहते हैं कि हम आपको चारों ऑप्शन दिखाएं, अगर आप प्रयास नहीं करना चाहते हैं, आप तैयार करना चाहते हैं, तो इस प्रकार से भी आप बता सकते हैं, क्योंकि हम आपको चारों ऑप्शन दिखा करके फिर इस प्रकार से बता भी सकते थे, लेकिन एक बार हमने आपको वन लाइनर के रूप में बताया कि वन लाइनर से आपका दिमाग और ज़्यादा खुलता है। एक हमने आपको नया प्रयास किया था आप लोग के लिए। तो आपको बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आप कुछ और सुधार चाहते हो तो आप लोग उसके लिए बता सकते हैं। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे पूछने का प्रयास करते हैं, वो आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। चलिए आज का हमारा पहला प्रश्न है, हरभजन सिंह का उपनाम आपको बताना है, ठीक है, बताने का प्रयास कीजिएगा, ऑप्शन की जरूरत नहीं है आप लोग के लिए। हरभजन सिंह का उपनाम मतलब कि उनको और किस नाम से बुलाया जाता है, क्योंकि ये सभी आप क्रिकेट बहुत अच्छा अच्छी तरह से देखते हैं तो आप लोग बता सकते हैं। एक क्वेश्चन और पूछने का प्रयास करते हैं और आप लोग उसको भी बताने का प्रयास कीजिएगा। यह प्रश्न आपका था, हरभजन सिंह का उपनाम क्या है आपका। आज का देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है, इसको आप लोग करके लाइएगा, नहीं आएगा तो नेक्स्ट वीडियो जब आपका आएगा तो उसमें हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। मार्तांड सूर्य मंदिर आपका कहाँ पर स्थित है, बताइए। मार्तांड सूर्य मंदिर आपका कहाँ पर स्थित है? ये दो प्रश्न मैंने आपको पूछे हैं, नहीं आएंगे तो आप लोग ढूंढ लीजिएगा, नहीं कमेंट बॉक्स में देख लीजिएगा, अगला वीडियो आएगा वहां पर आपको आपको दिखा दिया जाएगा। आप बताइए, ये आपके जो आपकी RPF SI की हम आपको सीरीज करा रहे हैं, आपको पसंद आ रही हो तो आप लोग आप कमेंट बॉक्स में कह दीजिएगा, आगे की सीरीज भी हम आपको कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। कांस्टेबल का पेपर भी करा दिया जाएगा, जो भी जो आपकी संभावना है कराने की हम सारी कराने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए आप लोग की इच्छाएं अलग अलग हैं, आप सभी लोग अलग अलग क्षेत्र से हैं, तो आपको किसी को लगता है कि RRB GROUP D का पेपर कराया जाए, किसी को लगता है NTPC का पेपर कराया जाए, कोई जेई का सपोर्ट कर रहा है, कोई RPF SI, कोई कांस्टेबल का सपोर्ट कर रहा है, तो हम सबको प्रयास कर रहे हैं कि सबको साथ में लेकर चलें। और इसलिए मेरा प्रयास है आपको अलग अलग प्रकार से कोई एक पेपर मैं लगातार आपके लिए नहीं पकड़ रहा हूँ कि इस पेपर को कराएं, लेकिन सबसे ज़्यादा मैंने आपको पेपर कराए हुए हैं वो ग्रुप डी के कराए हुए, ग्रुप डी 2018 के कम से कम मैंने आपको 50 पेपर तो ग्रुप डी के ही कराए हुए हैं। उसके बाद 10-12 पेपर NTPC कराए हैं, 10-12 पेपर आपको एलपी कराए गए हैं, और आपको 10-12 पेपर आप किसके जेई के कराएं। तो इस प्रकार से मेरी जो सीरीज है टोटल सभी प्रश्नों को लेकर चलने की है। अभी कुछ दिन बाद मैं आपको 10 से 10 दिन बाद या फिर आपको पीडीएफ तैयार कर रहा हूँ, कम से कम आपको 40 या 40 पीडीएफ आपको फ्री में देने वाला हूँ, और टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी, आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तैयार कर रहे हैं आपको, वहाँ से आप लोग कुछ मैथ को तैयार करने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि मैथ अभी आपको नहीं करा पा रहे हैं, तो मैथ की वहाँ से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। पीडीएफ आपको जल्द ही बना करके आपको देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में बता सकते हैं। और जो मित्र मेरे चैनल के माध्यम से नए आए हों वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाल रंग का आपको बटन दिख रहा होगा उसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक करते हुए से जाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।